Hello student, good evening. आज का प्रश्न देखो, ये जो प्रश्न है SC/ST के संदर्भ में, ये विशेषकर जीएस सेकेंड पेपर का क्वेश्चन, जीएस सेकेंड पेपर का क्वेश्चन इसमें चर्चा में ज़्यादा है। प्रश्न यह है कि हाल ही में अनुसूचित जाति और जनजाति के उपवर्गीकरण के संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसला दिया है, ऐतिहासिक फैसला दिया है। इस फैसले के महत्व को इंगित करें। राज्यों को उपवर्गीकरण सुनिश्चित करने में किन चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा, चर्चा करें। अरे बात है, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, ईबी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश वाद में दिए गए निर्णय को सुप्रीम कोर्ट ने बदल दिया है। और सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसीजन दिया है उसका उद्देश्य यह है कि अनुसूचित जाति और जनजाति में अत्यधिक पिछड़े समुदाय को भी आरक्षण का लाभ मिले, अर्थात आरक्षण को न्याय संगत बनाने का एक प्रयास है सुप्रीम कोर्ट का। प्रश्न यह है कि इस फैसले का महत्व क्या है। फैसले के यदि महत्व की बात करें तो सबसे बड़ी चीज तो यह है कि लक्षित आरक्षण द्वारा सामाजिक न्याय सुनिश्चित होगा, क्योंकि उप वर्गीकरण से क्या होगा, SC/ST में जो सबसे निचले पायदान पर खड़ा है अब उससे भी आरक्षण का लाभ मिलेगा। इस फैसले का महत्व यह बढ़ गया। दूसरी चीज देखा जाए, राज्यों को अधिकार मिल गया। सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन से राज्य को अधिकार मिल गया कि राज्य SC/ST का उपवर्गीकरण करके पिछड़े, सबसे ज्यादा पिछड़े समुदाय को न्याय सुनिश्चित कर सके। ये राज्य को अधिकार मिल गया सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से। सुप्रीम कोर्ट ने माना है कि SC/ST एक बहुत बड़ी टोकरी है, इसमें छोटे-छोटे उपसमूह हैं और सभी की सामाजिक आर्थिक स्थिति अलग-अलग है। क्योंकि सभी के सामाजिक आर्थिक स्थिति अलग-अलग है, तो एक तरह से ये देखा जाए जिसकी जैसी स्थिति है उसके अनुसार आरक्षण मिलना चाहिए।
ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले का महत्व की बात करें, <clears throat> देखिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब उपवर्गीकरण किया जाएगा तो डेटा के साथ, डेटा के साथ कि किस समुदाय का सरकारी जॉब में कितना प्रतिनिधित्व है, उसकी आर्थिक स्थिति कैसी है, संस्था में कितना प्रतिनिधित्व है, इस आधार पर क्या होगा, उपवर्गीकरण किया जाएगा। अंत में देखा जाए इस फैसले का प्रभाव पड़ा कि भविष्य में क्या होगा, न्यायसंगत आरक्षण की रणनीति की संभावना बढ़ेगी, यह महत्व है ये। लेकिन प्रश्न यह है कि सुनिश्चित करने में राज्यों को किस तरह की चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। सामना पहली चीज यही है कि उपवर्गीकरण के लिए जिस तरह के डेटा चाहिए वो डेटा का संग्रहण एक चुनौतीपूर्ण है, ये देखा ये जाए। दूसरी बात, हम डेटा यदि निर्धारित करेंगे, उपवर्गीकरण के लिए मानदंड यदि निर्धारित करना होगा तो मानदंड या मानक निर्धारित करना कठिन। जैसे उनकी शैक्षिक स्थिति की बात करें, इनकम लेवल क्या उनका, सरकारी नौकरियों में प्रतिनिधित्व कैसा है, इसमें से किसे मानक घोषित किया जाए, मानक क्या होगा उपवर्गीकरण के लिए। तीसरी चीज बात करें, डर यह है कि कई बार राज्य क्या करेंगे, राजनीतिक लाभ उठाने के लिए इसका दुरुपयोग कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का। और सबसे बड़ी चीज यह कहा जा रहा है कि SC/ST में अनेक जो उपवर्ग हैं, उप समुदाय हैं, उनके बीच संघर्ष की संभावना बढ़ सकती है, अंतर समुदाय संघर्ष की संभावना बढ़ जाएगी। और एक सबसे बड़ी चीज कि डेटा कलेक्ट करने और उसे मैनेज करने के लिए प्रक्रिया बहुत ही जटिल और बोझिल होगी, इसे प्रशासन पर बोझ क्या होगा, बढ़ जाएगा। यह चुनौती है राज्यों के समक्ष। तो दो बातें हैं, महत्व क्या है और चैलेंजेस क्या है। हम सबसे पहले इंट्रो की बात करेंगे और इंट्रो में सुप्रीम कोर्ट ने क्या निर्णय दिया इसका उल्लेख करेंगे। जैसे हम इंट्रो की बात करें, इंट्रो में आपका फर्स्ट पैरा कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ईवी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य के मामले में बनाम आंध्र प्रदेश राज्य के मामले में 2004 के पिछले फैसले को पलट दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने पलट दिया है और SC/ST के उपवर्गीकरण की अनुमति दी। SC/ST के उपवर्गीकरण की अनुमति दी ताकि हाशिए पर खड़े समुदाय के साथ, हाशिए पर खड़े के साथ न्याय सुनिश्चित हो सके। यह हमारा इंट्रो चलेगा। आप सोचो, आप हम सेकेंड पैरे में जब आएंगे तो सेकेंड पैरे में क्या चलेगा? SC/ST के उपवर्गीकरण के संबंध में सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय है महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है? हम नंबर वन की बात करें, लक्षित आरक्षण द्वारा सामाजिक न्याय में वृद्धि, द्वारा सामाजिक न्याय में वृद्धि, क्योंकि इससे SC/ST श्रेणियों के भीतर SC/ST श्रेणियों के भीतर सबसे अधिक हाशिए पर पड़े समूहों को उचित सहायता, सबसे अधिक हमारा पहला पॉइंट देखो जरा, सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि लक्षित आरक्षण द्वारा सामाजिक न्याय में वृद्धि, क्योंकि SC/ST की श्रेणियों के भीतर सबसे अधिक हाशिए पड़े समूहों की सहायता आसान हो गई, पहली बात। नंबर दो की बात, राज्यों के पास सामाजिक पिछड़ेपन की विभिन्न डिग्री की पहचान करने। नंबर दो, राज्यों के पास सामाजिक पिछड़ेपन की सामाजिक पिछड़ेपन की विभिन्न डिग्री की पहचान करने की पहचान करने और तदनुसार लक्षित आरक्षण प्रदान करने का तदनुसार लक्षित आरक्षण प्रदान करने का संवैधानिक अधिकार। दूसरा जो है ये है, राज्यों के पास सामाजिक पिछड़ेपन की विभिन्न डिग्री की पहचान करने और तदनुसार लक्षित आरक्षण प्रदान करने का संवैधानिक अधिकार प्राप्त। तीसरी चीज, SC/ST बड़ी टोकरियां हैं। नंबर तीन, SC/ST बड़ी टोकरी बास्केट है यह, ये बड़ी टोकरियाँ हैं जिनमें विभिन्न पारंपरिक व्यवसायों के आधार पर, जिनमें विभिन्न पारंपरिक व्यवसायों के आधार पर विभिन्न स्थिति के सामाजिक समूह हैं, सामाजिक समूह हैं और आरक्षण का लाभ प्राप्त करने के असमान रूप से स्थित है। आरक्षण का लाभ प्राप्त करने की असमान स्थिति में है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से उनको भी लाभ की प्राप्ति। मतलब जो SC/ST समुदाय है, एक बड़ी टोकरी है, उसमें छोटी छोटी टोकरियाँ हैं और सबकी अलग अलग स्थिति है। अब सोचो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय से क्या हुआ, एक बड़ी टोकरी में जो छोटी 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 टोकरियाँ हैं ना, टोकरियाँ हैं, सबको बराबर महत्व मिलेगा और सभी के लिए अवसर की समानता मूर्त रूप लेगी। नंबर चार की बात करें, उपवर्गीकरण मात्रात्मक और नंबर चार मात्रात्मक और प्रदर्शन योग्य डेटा द्वारा द्वारा समर्थित होना चाहिए ताकि निर्णय राजनीति प्रेरित न हो। निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि आप जब भी उपवर्गीकरण करेंगे तो उसके लिए एक बेहतरीन डेटा होना चाहिए, क्वांटिटेटिव होने चाहिए और क्वालिटेटिव भी होना चाहिए। और चौथी चीज देखा जाए, इससे भविष्य में अधिक प्रभावी और न्यायसंगत आरक्षण की रणनीति की संभावना बढ़ सकती है। नंबर चार पांच, इससे भविष्य में अधिक प्रभावी, भविष्य में अधिक प्रभावी और न्यायसंगत आरक्षण रणनीति, आरक्षण रणनीति की संभावना बढ़ सकती है। ये बातें, ये तो महत्व है। ये बात हम जब आएंगे सीधे थर्ड पैरे में, ये आपका सेकंड पैरा है, सेकंड, अब हम थर्ड पैरे में आएंगे। इसलिए सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय को ऐतिहासिक निर्णय कहा जा रहा है, किंतु उपवर्गीकरण को सुनिश्चित करने के लिए राज्यों के समक्ष अनेक चुनौतियां हैं, अनेक चुनौतियां हैं। जैसे चुनौतियां क्या हैं? नंबर वन, उपवर्गीकरण के लिए विभिन्न उपजातियों की सामाजिक आर्थिक स्थितियों पर डेटा एकत्र करना चुनौतीपूर्ण। वर्गीकरण के लिए विभिन्न उपजातियों के सामाजिक आर्थिक स्थितियों पर के सामाजिक डेटा एकत्र करना चुनौतीपूर्ण। आप डेटा कैसे कलेक्ट करोगे आप? नंबर दो की बात, उपवर्गीकरण के लिए मानदंड निर्धारित करना कठिन। के लिए मानदंड निर्धारित करना चुनौतीपूर्ण, क्योंकि जैसे सभी की शैक्षिक स्थिति, सरकारी नौकरियों में प्रतिनिधित्व। अब एक चीज सोचो, आप मानदंड क्या निर्धारित करोगे आप? मानदंड शैक्षिक स्थिति को लिया जाए या आय स्तर को लिया जाए या सरकारी नौकरियों में प्रतिनिधित्व को लिया जाए। नंबर तीन, राज्य से राजनीतिक लाभ के साधन के रूप में उपयोग कर सकते हैं। नंबर तीन, राज्य से राजनीतिक लाभ के साधन के रूप में उपयोग कर सकते हैं। राज्य से राजनीतिक लाभ के साधन के रूप में उपयोग कर सकते हैं। नंबर चार, उपवर्गीकरण एससी SC/ST समुदायों के भीतर मौजूदा सामाजिक तनाव बढ़ा सकता है। उपवर्गीकरण है SC/ST समुदायों के भीतर मौजूदा सामाजिक तनाव बढ़ा सकता है। जो सामाजिक तनाव है वो बढ़ा सकता है, जिससे अंतर समुदाय संघर्ष विभाजन की संभावना, समुदाय संघर्ष नंबर पांच की बात करें, उप श्रेणियों को बनाने, प्रबंधित करने। नंबर पांच, उप श्रेणियों को बनाने, प्रबंधित करने को बनाने, प्रबंधित करने और अद्यतन करने की प्रक्रिया से करने की प्रक्रिया से सरकारी एजेंसियों पर प्रशासनिक बोझ बढ़ेगा। ये सारी बातें करने के बाद हम निष्कर्ष की बात करें। अतः अब करना क्या होगा, निष्कर्ष की बात करनी है। अतः क्या किया जाए, आम सहमत बनाने। अतः आम सहमति बनाने, राज्यों को पर्याप्त वित्तीय संसाधन उपलब्ध करवाने, पर्याप्त वित्तीय संसाधन उपलब्ध करवाने, राज्यों की प्रभावी निगरानी तंत्र की शिकायत निवारण की उचित व्यवस्था के साथ सामाजिक न्याय के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति की आवश्यकता है। सकारात्मक ये बातें हमारे निष्कर्ष में आ जानी चाहिए। अतः आम सहमत बनाने, राज्यों को पर्याप्त वित्तीय संसाधन उपलब्ध करवाने, प्रभावी निगरानी तंत्र एवं शिकायत निवारण की उचित व्यवस्था के साथ सामाजिक न्याय के प्रति सकारात्मक अभिवृत्ति की आवश्यकता है। यह प्रश्न बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। ये मैं आपसे बार बार कहता हूं कि इस बार यह प्रश्न पूछा जाना चाहिए। इस पर आपने ये देखा, प्रश्न ये है, अनुसूचित जाति और जनजाति के उपवर्गीकरण के संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसला दिया है। इस फैसले के महत्व को इंगित करें तो यह आपका ऐतिहासिक फैसला होगा। ये भी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य के मामले में 2004 के पिछले फैसले को पलट दिया है। अब इस फैसले का महत्व क्या है? ये फैसले का महत्व ये है। अरे बात है, जब फैसले के महत्व की बात की गई, ये करने के बाद अब प्रश्न ये है, चुनौतियाँ क्या है? ये चुनौतियाँ हैं। इन चुनौतियों के बाद अंत में आपने किसकी बात कर दी? निष्कर्ष की बात के आंसर क्लोज हो जाएगा। अब देखो, ये तो आपका सेकंड पेपर में प्रश्न पूछा, लेकिन इसी को इथिक्स से लिंक कर देगा वो। अरे बात है, इसी को इथिक्स से क्या कर देगा वो, लिंक कर देगा वो। क्लियर? हमेशा ध्यान दीजिए इस बात को। यह कहा जाता है कि, कि नैतिक चिंता करके प्रश्न उठा देगा वो। नैतिक चिंताएँ क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने SC/ST के उपवर्गीकरण के संबंध में एक ऐतिहासिक फैसला दिया है। इसमें से कौन सी नैतिक चिंताएँ हैं?
प्रश्न इस तरह के भी पूछे जा सकते हैं। क्लियर? एक और चीज कहना चाहता हूं कि देखो, फिलॉसफी बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट है, दर्शन शास्त्र बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है। मैं ये नहीं कहता कि आप 500 में 340 पा जाओगे, पर यकीन करो आप वर्क करते हो ना तो आपके लिए 300 पाना बहुत बड़ी चीज नहीं है। मिनिमम आप 280 पा सकते हो। तो क्लास का अधिकांश विद्यार्थी 200, मिनिमम 280 प्लस पाते हैं क्लास के अधिकांश विद्यार्थी। और यदि आपको निबंध में अच्छा स्कोर करना है तो आपको फिलॉसफी पढ़ना ही होगा। कारण ये है कि अधिकांश जो UPSC में निबंध पूछा जा रहा है वो सब के सब फिलोसफिकल है। ठीक है, एक चीज। मिलते हैं आगे। Okay, good night.